हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं kia sonet के बारे में। दोस्तों kia sonet को officially unveiled कर दिया गया है। दोस्तों kia sonet की प्राइस को छोड़कर बाकी सभी जानकारी किया मोटर्स के द्वारा ऑफिशियली बता दी गई है। ऑटो एक्सपो 2020 के अंदर दोस्तों kia sonet का कॉन्सेप्ट वर्जन दिखाया गया था, जिसको कि काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस गाड़ी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, जैसे कि इस गाड़ी का एक्सटीरियर, इस गाड़ी का Interior, इंजन स्पेसिफिकेशन और इस गाड़ी में मिलने वाले फीचर्स के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा लीजिए, क्योंकि इस तरह की latest car news, reviews and comparison videos आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहेंगे। kia sonet दोस्तों फर्स्ट कॉम्पैक्ट SUV होगी इस सेगमेंट के अंदर किया मोटर्स की तरफ से। इससे पहले दोस्तों किया के द्वारा किया सेल्टोस को लॉन्च किया गया था, जिसने कि मार्केट में काफी ज्यादा सेल्स फिगर हासिल किए हैं और अपनी जगह बनाई है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इस गाड़ी के डिजाइन के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी के फ्रंट डिजाइन के बारे में। kia sonet को दोस्तों बहुत ही शार्प और स्टाइलिश डिजाइन दिया गया है। यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि इस सेगमेंट की सबसे ज़्यादा स्टाइलिश कार है kia sonet. इस गाड़ी में दोस्तों आपको किया की फैमिली ग्रिल मिलती है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश और काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक इस गाड़ी को देती है। किया की इस ग्रिल के अंदर दोस्तों आपको रेड इंसर्ट मिलते हैं, जो कि आपको GT line variant के अंदर देखने को मिलेंगे। इसके अंदर दो वेरिएंट आते हैं, GT line variant और tech line variant. Tech line variant के अंदर दोस्तों आपको नॉर्मल ब्लैक ग्रिल देखने को मिलेगी। उसी के साथ में दोस्तों आपको हार्ट बीट LED DRL दिए गए हैं, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और प्रीमियम लगते हैं। उसी के अंदर दोस्तों आपको टर्न इंडिकेटर का फीचर भी मिल जाता है। हेडलाइट के डिजाइन की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको LED projector headlight मिलती है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश दी गई है। थोड़ा सा अगर नीचे चलें, अगर इस गाड़ी के बम्पर के बारे में बात करें तो इस गाड़ी का जो बम्पर है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश देखने में लगेगा। बम्पर के अंदर आपको LED projector fog lamp भी दिए गए हैं। बम्पर में आपको स्किड प्लेट भी मिलती है, जो कि इस गाड़ी के लुक को अट्रैक्टिव बनाती है और एक SUV वाला लुक देती है। इस गाड़ी के बम्पर में भी दोस्तों आपको रेड इंसर्ट देखने को मिलेंगे, जो कि GT line variant में आपको दिए जाएंगे। ये तो हो गई दोस्तों इस गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल की बात। अब हम चलते हैं इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल में और वहां पर देख लेते हैं आपको क्या कुछ दिया गया है। साइड प्रोफाइल में सबसे पहले हम बात करते हैं इस गाड़ी के एलॉय व्हील्स के बारे में। तो यहाँ पर आपको 16 इंच के multi spoke dual tone alloy wheel दिए गए हैं, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और अट्रैक्टिव आपको लगेंगे। इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल में आपको काफ़ी बोल्ड व्हील आर्च मिलते हैं, जो कि इसे SUV वाला लुक देते हैं। अगर हम इस गाड़ी के ए और बी पिलर की बात करें तो वो यहाँ पर आपको ब्लैकआउट देखने को मिलेगा। सिल्वर कलर की रूफ रेल्स यहाँ पर आपको मिल जाती हैं। Electrically adjustable and foldable ORVM यहाँ पर आपको दिए गए हैं। विंडो फ्रेम है वहाँ पर आपको दोस्तों क्रोम की लाइन देखने को मिलेगी, जो कि इस गाड़ी के लुक को इनहेंस करती है। क्रोम डोर हैंडल यहाँ पर आपको दिए गए हैं। इस गाड़ी के सी पिलर की अगर हम बात करें तो थोड़ा सा यूनिक सी पिलर यहाँ पर आपको दिया गया है, जो कि देखने में थोड़ा सा स्टाइलिश लगता है और फ्लोटिंग रूफ डिजाइन यहाँ पर आपको देखने में मिलता है। अब हम चलते हैं इस गाड़ी की रियर प्रोफाइल में और वहां पर देख लेते हैं आपको क्या कुछ डिजाइन देखने को मिलता है। सबसे ऊपर यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना दिया गया है।
उसके बाद यहाँ पर आपको हाई माउंटेड स्टॉप लैंप मिल जाता है। LED tail light यहाँ पर आपको दिए गए हैं जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगते हैं। ये दोनों टेल लाइट दोस्तों आपको एक स्ट्रिप से कनेक्ट होते हैं। इस तरह के टेल लाइट आपको इस सेगमेंट में और किसी भी गाड़ी में देखने को नहीं मिलेंगे। रियर प्रोफाइल में भी दोस्तों आपको स्किड प्लेट दी गई है जो कि सिल्वर कलर की है और उसके ऊपर आपको रेड इंसर्ट मिलता है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और इस गाड़ी को एक SUV वाला लुक देता है। ये तो हो गई ओवरऑल इस गाड़ी के डिजाइन के बारे में बात। डिजाइन इस गाड़ी का काफ़ी अट्रैक्टिव बनाया गया है और इस सेगमेंट की सबसे स्टाइलिश कार ये रहने वाली है। इस गाड़ी के Interior में दोस्तों आपको ऑल ब्लैक Interior मिलेगा GT line variant के अंदर, और अगर आप टेक लाइन वेरिएंट लेते हैं तो यहाँ पर आपको ब्लैक एंड बीच कलर का Interior दिया जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं इस गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील के डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पर आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील दिया गया है। किया सेल्टोस वाला स्टीयरिंग व्हील ही यहाँ पर आपको दिया गया है। जो किया सेल्टोस के अंदर स्टीयरिंग व्हील है सेम वही स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर आपको मिलता है। स्टीयरिंग व्हील पर आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स और क्रूज कंट्रोल का फीचर भी आपको इसमें मिल जाता है। इसमें आपको 10.25 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है जो कि इस सेगमेंट की किसी भी गाड़ी में आपको नहीं मिलता है। इसमें आपको Android Auto, Apple CarPlay, navigation का फीचर मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपको kia sonet के अंदर UVO connected car features भी मिल जाता है जो कि आपको Hyundai Venue में देखने को मिलता है। उसी तरह से यहाँ पर भी आपको कनेक्टेड कार फीचर्स दिए गए हैं। टच स्क्रीन के नीचे आपको वर्टिकली प्लेस्ड AC vents दिए गए हैं जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं और यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल AC भी दिया गया है। इसमें आपको फ्रंट वेंटिलेटेड सीट दी गई है, ड्राइवर आर्मरेस्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। गाड़ी में मिलने वाले केबिन स्पेस के बारे में अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा केबिन स्पेस दिया गया है। 5 लोग इस गाड़ी में इजीली बैठ सकते हैं। इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको 4.25 इंच की MID दी गई है। ये तो होगी दोस्तों इस गाड़ी के एक्सटीरियर डिजाइन के बारे में बात, Interior डिजाइन के बारे में बात। अब हम बात करते हैं इस गाड़ी में मिलने वाले टॉप फीचर्स के बारे में। इस गाड़ी में दोस्तों आपको LED projector headlight मिलते हैं। 16 इंच के डुअल टोन एलो व्हील्स यहाँ पर आपको दिए गए हैं। इलेक्ट्रिक सनरूफ यहाँ पर आपको मिल जाती है। 10.25 इंच का टच स्क्रीन सिस्टम यहाँ पर आपको मिलता है विथ कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी के साथ में, और यह फर्स्ट एंड सेगमेंट फीचर रहने वाला है। 4.25 इंच की MID मिलती है। वेंटिलेटेड सीट इस गाड़ी में आपको दी गई है। वायरलेस चार्जिंग यहाँ पर आपको मिल जाती है। LED mood lighting यहाँ पर आपको दी गई है। बोस का प्रीमियम साउंड यहाँ पर आपको मिल जाता है। स्मार्ट एयर प्यूरीफायर भी यहाँ पर आपको दिया गया है। सेफ्टी फीचर्स की अगर दोस्तों हम बात करें इस गाड़ी में तो यहाँ पर आपको 6 airbag, ABS, EBD, traction control, tyre pressure monitoring system, brake assist, projector fog lamp, ISOFIX child जैसे सेफ्टी फीचर्स दिए गए हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस गाड़ी में मिलने वाले इंजन के बारे में। तो इसमें दोस्तों आपको वही इंजन दिए जाएंगे जो कि आपको Hyundai Venue के अंदर देखने को मिलते हैं। 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का डीजल इंजन। 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन यहाँ पर आपको 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ में मिलेगा और 1.0 लीटर का turbo petrol engine 7 speed DCT gearbox के साथ में दिया जाएगा।
1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन यहाँ पर आपको 6 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ में इस गाड़ी के अंदर आपको मिल जाएगा। kia sonet के अंदर दोस्तों एक प्लस पॉइंट है कि यहाँ पर आपको डीजल वेरिएंट भी मिल जाता है। इस गाड़ी का जो कॉम्पिटिटर है मेन विटारा ब्रेजा, उसके अंदर आपको डीजल इंजन नहीं मिलता है, उसमें सिर्फ पेट्रोल इंजन ही दिया जाता है। डीजल इंजन मिलने के साथ साथ इसमें आपको डीजल के अंदर ऑटोमेटिक का ऑप्शन भी मिल जाता है। kia sonet के अगर लॉन्च डेट की हम बात करें तो इस गाड़ी को दोस्तों दिवाली का आसपास लॉन्च किया जाएगा। अभी इस गाड़ी को सिर्फ अनवील किया गया है, लॉन्च इस गाड़ी को दिवाली के आसपास किया जाएगा। अगर आप इस गाड़ी को खरीदने का सोच रहे हैं तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा और इंतजार करना पड़ेगा इस गाड़ी के लॉन्च होने का। बात करें अगर kia sonet के कॉम्पिटिशन के बारे में तो इस गाड़ी का सीधा कॉम्पिटिशन होने वाला है Vitara Brezza, Hyundai Venue, Tata Nexon, Mahindra XUV 300, Ford EcoSport और होंडा WR-V के साथ में। kia sonet इन सभी राइवल्स को टक्कर दे पाती है या नहीं दे पाती है, ये तो इस गाड़ी के लॉन्च होने के 1-2 महीने बाद ही पता चल जाएगा। अगर इस गाड़ी की प्राइस को अट्रैक्टिव रखा जाता है तो डेफिनेटली ये गाड़ी अपने कॉम्पिटिटर को काफ़ी कड़ी टक्कर देने वाली है। इस गाड़ी में आपको काफ़ी सारे डिजाइन मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऐसे मिल जाते हैं जो कि इस सेगमेंट की दूसरी गाड़ियों में नहीं आते हैं। उसी के साथ में दोस्तों kia sonet के अंदर आपको सभी इंजन ऑप्शन भी मिल जाते हैं और गियर बॉक्स भी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए।